नमस्कार, हिंदी की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम काव्य गुणों के ऊपर चर्चा करेंगे। हमारे पाठ्यपुस्तक में जो काव्य गुण हैं पाठ्यक्रम के अंतर्गत, वह तीन गुण है, प्रसाद गुण, ओज गुण और माधुर्य गुण। और इन्हीं से संबंधित विश्वविद्यालय की परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हम आज प्रसाद गुण है, ओज गुण और माधुर्य गुण पढ़ने से पहले गुणों के ऊपर थोड़े बहुत विस्तृत रूप से अपन की चर्चा करते हैं। काव्य गुण कहते किसे हैं? जिस प्रकार मनुष्य के शरीर में शूरवीरता, सच्चरित्रता, उदारता, करुणा, परोपकार आदि मानवीय गुण होते हैं, ठीक उसी प्रकार काव्य में भी प्रसाद, ओज, माधुर्य आदि गुण होते हैं। जैसे चारित्रिक गुणों के कारण मनुष्य की शोभा बढ़ती है, वैसे ही काव्य में भी इन गुणों का संचार होने से उसके आत्म तत्व या रस में दिव्य चमक सी आती है। यानी मनुष्य के शरीर में, यानी जिस प्रकार मनुष्य के में अनेक गुण होते हैं, उसी प्रकार काव्य में भी प्रसाद गुण, ओज गुण और माधुर्य गुण आदि गुण होते हैं, जो काव्य की सुंदरता को, काव्य की शोभा को और अधिक बढ़ा देते हैं। अब विभिन्न विद्वानों ने इनकी भिन्न भिन्न परिभाषाएं दी है। विभिन्न विद्वानों ने काव्य गुणों की संख्या भी अलग अलग मानी है। सबसे पहले आचार्य वामन द्वारा प्रवर्तित रीति संप्रदाय को ही गुण संप्रदाय भी कहा जाता है। यानी आचार्य रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य वामन को माना जाता है और गुण रीति संप्रदाय के अंतर्गत ही गुण संप्रदाय को रखा जाता है। और आचार्य वामन ने गुणों को स्पष्ट करते हुए अपने ग्रंथ काव्य अलंकार सूत्रवर्ती में लिखा है कि काव्य शोभायाः कर्तारो धर्मः गुणा, यानी शब्द और अर्थ के शोभा कारक धर्म को गुण कहा जाता है। और वामन ने के अनुसार वामन ने कहा कि गुण काव्य के नित्य धर्म है और इनकी अनुपस्थिति में काव्य का अस्तित्व भी असंभव, अस्तित्व भी असंभव है। यानी वामन ने यह कह दिया कि गुण काव्य के नित्य धर्म है, अगर काव्य में गुण नहीं है तो वह काव्य नहीं है, यानी बिना गुणों के काव्य का अस्तित्व संभव नहीं है। गुणों के भेद, अब गुणों के भेद के बारे में चर्चा करते हैं कि गुणों के भेद प्रभेदों का निरूपण सर्वप्रथम आचार्य भरतमुनि ने किया अपने नाट्यशास्त्र ग्रंथ में। और भरतमुनि ने दस गुण स्वीकार किए। श्लेष है, प्रसाद है, क्षमता, शमधि, माधुर्य, ओज, पद, सौकुमार्यम, अर्थस्य च व्यक्ति, उदारता च कांतिश्च काव्यस्य गुणः दशेते। यानी ये दस गुण आचार्य भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में माने। और जो दस गुण थे, शैलेश गुण, प्रसाद गुण, क्षमता गुण, समाधि गुण, माधुर्य गुण, ओज गुण, पद सौकुमार्य, अर्थ व्यक्ति, उदारता और कांति। भरतमुनि के पश्चात आचार्य हुए आचार्य भामह ने काव्य में दस गुणों को स्वीकार किया, परंतु आचार्य भामह ने भरतमुनि के दस गुणों को स्वीकार तो किया, लेकिन भामह ने प्रसाद व माधुर्य गुणों की अधिक प्रशंसा की। और भामह के पश्चात आचार्य दंडी भी, और आचार्य दंडी ने भरतमुनि के अनुसार ही काव्य के दस गुणों को उन्होंने भी, दंडी ने भी स्वीकार कर लिया। यानी भामह ने, भरतमुनि ने दस गुण माने और भामह ने भी उन दस गुणों को स्वीकार तो किया, लेकिन भामह ने प्रसाद व माधुर्य गुणों को ही सर्वाधिक प्रशंसा की। और उसके बाद दंडी भी हुए, और दंडी ने भरतमुनि के अनुसार ही जो भरतमुनि ने दस गुण माने उन्हीं गुणों को स्वीकार कर लिया। और आचार्य मम्मट का ग्रंथ है काव्य प्रकाश। और आचार्य मम्मट ने अपने ग्रंथ काव्य प्रकाश में मुख्यतः तीन गुण माने हैं, ओज गुण, प्रसाद गुण और माधुर्य गुण। और आज हम वो प्रसाद गुण के ऊपर चर्चा करते हैं कि प्रसाद गुण काव्य में कहाँ होता है, प्रसाद गुण की विशेषताएं क्या होती है। प्रसाद गुण यानी किसी भी काव्य रचना को पढ़ते ही अगर अर्थ समझ में आ जाता है तो वहाँ प्रसाद गुण से रचना युक्त मानी जाती है। यानी ऐसी काव्य रचना जिसको पढ़ते ही, अगर काव्य की पंक्तियाँ ऐसी है जिसको पढ़ते ही हमें अर्थ समझ में आ जाए तो वह रचना प्रसाद गुण से युक्त मानी है। जैसे अगर हम एक कबीर का प्रसिद्ध है, जैसे गुरु गोविंद दो खड़े का के लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए, तो इसका अर्थ सामान्य से सहजता से लगाया जा सकता है। तो यहाँ हमें प्रसाद गुण देखने को मिलता है या प्रसाद गुण होता है। यानी अर्थात जब बिना किसी विशेष प्रयास के काव्य का अर्थ स्वतः स्पष्ट हो जाता है, वहाँ प्रसाद गुण होता है या वह रचना प्रसाद गुण युक्त होती है। यानी ज़्यादा प्रयास नहीं करने पड़ते, हमें शब्दकोश खंगालना नहीं पड़ता, शब्दों के अर्थ इधर उधर ढूंढने नहीं पड़ते, शब्दों के अर्थ लगाने नहीं पड़ते, हमें आसानी से वह कविता है समझ में आ जाए, पंक्तियाँ हमें समझ में आ जाए, तो वह रचना प्रसाद गुण युक्त होती है। यानी स्वच्छता व स्पष्टता इसकी प्रमुख विशेषता होती है प्रसाद गुण की। और प्रसाद गुण की कुछ उदाहरण हम देखते हैं। ये उदाहरण है जो आपने पहले भी पढ़ा था, कक्षा ग्यारह में भी पढ़ा था, कक्षा बारह में भी पढ़ा था। गीतिका, हरि गीतिका छंद के अंतर्गत ही इस उदाहरण को, इस इन पंक्तियों को बहुत अधिक हमने पढ़, पढ़ते भी हैं। जैसे ये उदाहरण है, उदाहरण नंबर एक, हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए। यानी अर्थ करने इसका अर्थ ढूँढने के लिए न तो हमें किसी शब्दकोश की आवश्यकता होती है और हमें कुछ अधिक प्रयास भी नहीं करने पड़ते। हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए, लीजिए हमको शरण में हम सदाचारी बने, ब्रह्मचारी धर्म रक्षक वीरव्रत धारी बने। अगला उदाहरण हम और देखते हैं। वह आता, ये ये निराला की भिक्षु कविता से ली गई पंक्तियाँ हैं। वह आता यानी एक भिक्षुक के के चारित्रिक उसका वर्णन, उसकी दीनहीन दशा का वर्णन करते हुए निराला कहते हैं वह आता दो टूक कलेजे के करता, पछताता पथ पर आता, पेट पीठ दोनों मिलकर एक, चल रहा लकुटिया टेक, मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को, मुँह फटी पुरानी झोली फैलाता। यह भिखारी आ रहा है, यानी भूख से तड़प रहा है, एवं रास्ते पे आ रहा है, उसको देखकर हर किसी व्यक्ति का कलेजा फट जाता है, पेट और पीठ दोनों मिलकर एक, यानी भूख से पता ही नहीं चल रहा कि उसकी पीठ किधर है, उसका पेट किधर है, यानी उसके पेट में कुछ भी नहीं है। और चल रहा लकुटिया टेक, यानी वह लकड़ी के इशारे, लकड़ी के सहारे से चल रहा है, मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को, यानी अपनी भूख मिटाने के लिए, उसे मुट्ठी भर दाने के लिए अपनी फटी पुरानी वह झोली है उसको फैलाता है। एक उदाहरण और देखते हैं, जिसकी रज में लोट लोट कर बड़े हुए हैं, घुटनों के बल सरक सरक कर खड़े हुए हैं, यानी मातृभूमि की विशेष, जिसकी रज में लोट लोट कर बड़े हुए हैं, घुटनों के बल सरक सरक कर खड़े हुए हैं, परमहंस सम बाल्यकाल में सब सुख पाए, जिसके कारण धूल भरे हीरे कहलाए, हम खेले कूदे हर्षित, जिसकी प्यारी गोद में हे मातृभूमि तुझको निरख मगन क्यों न हो मोद में। बड़ा बड़े आसान भाषा में है और इसको अर्थ करने के लिए हमें कोई विशेष प्रयास नहीं करने पड़ते, सामान्य ही आस, आसानी से इसका अर्थ लगाया जा सकता है। इसका मतलब ये रचना प्रसाद गुण से युक्त है, यानी प्रसाद गुण एक बार पुनः मैं आपको बता देता हूँ कि पुनरावृत्ति हो जाएगी आपके लिए भी, कि जिस रचना को पढ़ते ही उसका अर्थ समझ में आ जाए या जिस रचना का पढ़ते समय अर्थ करने के लिए विशेष प्रयास की आवश्यकता नहीं होती, वहाँ प्रसाद गुण होता है। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे ओज गुण और माधुर्य गुणों के बारे में। धन्यवाद।